हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का मेरे यूट्यूब चैनल में। तो आज मैं आप सभी के लिए लाई हूँ pethe ki sabzi की बिल्कुल हलवा स्टाइल में रेसिपी। तो उसके लिए हमें सबसे पहले चाहिए पेठा, थोड़ी सा गुड़ हो आपके पास या फिर शक्कर, या फिर अगर आपको चीनी पसंद है तो चीनी, और धनिया पाउडर, सौंफ दरदरी कुटी हुई, अमचूर पाउडर, साबुत लाल मिर्च, करी पत्ता, तेज पत्ता, हल्दी पाउडर, नमक, गरम मसाला, कश्मीरी लाल मिर्च, मेथी दाना, हींग। तो चलिए अब हम सबसे पहले अपने पेठे को ऐसे छोटे-छोटे पीसेस में काट लेते हैं। सब्जी मैं अपनी फैमिली मेम्बर्स के हिसाब से बना रही हूँ, आप अपनी फैमिली मेम्बर के हिसाब से क्वांटिटी अपने हिसाब से बनाइए और उसमें नमक मिर्च अपने स्वाद अनुसार ही डालिएगा। तो इसके लिए सबसे पहले हमने एक भारी थैली की कढ़ाई ले ली है, उसमें थोड़ा सा सरसों का तेल डाल लिया है। अब हम तेल को अच्छे से गर्म होने देंगे। ये देखिए, ये हमारे तेल का कलर चेंज हो गया है। इसे अच्छे से पका लेंगे ताकि इसमें अगर हल्की सी भी सरसों के तेल की स्मेल आती है तो फिर सब्जी का टेस्ट ख़राब हो जाता है, इसलिए अच्छे से पका लिया मैंने। अब गैस को बंद कर दिया है और उसके अंदर ये सारे मसाले ऐड कर दिए हैं। तेज़ पत्ता, करी पत्ता, साबुत लाल मिर्च के टुकड़े तोड़ लिए हैं और मेथी दाना ये ऐड कर दिए हैं। अब इसके बाद हम इसमें पेठे के थोड़े से पीस डाल देंगे। अगर हम इसके बाद इसमें मसाले डालेंगे तो हमारे मसाले जल जाएँगे, इसलिए हम पहले पेठे के पीस डालेंगे। और याद रखिए, हमने कढ़ाई को, तेल को अच्छे से गर्म किया है तो कढ़ाई की गैस पहले बंद कर देंगे। उसके बाद हम इसमें मसाले ऐड करेंगे। ये चिकनाई थोड़ी ठंडी हो जाएगी तो हमारे मसाले जलेंगे नहीं, उनका फ्लेवर ख़त्म नहीं होगा। ये देखिए, अब ये मैंने डालकर अच्छे से मिक्स कर लिए हैं। इनका कलर भी बहुत अच्छा आया है। मसाला हमारा बिल्कुल भी जला नहीं, अच्छे से भुन गया। अब इसमें हमने पेठा डाल दिया है, बाकी सारा भी। ये सारा पेठा डालने के बाद हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे इस तरीके से। अब हमने अपनी गैस को मीडियम फ्लेम पर रखना है और अच्छे से इसको मिक्स करके अब हम इसे ढककर थोड़ी देर के लिए पकने के लिए रख देंगे।
ये देखिए, अब हमने थोड़ी देर के बाद इसे चेक किया है तो हमारा पेठा थोड़ा सा हल्का सा मिक्स हुआ है। ये देखिए, अब इसे अच्छे से मिक्स कर देंगे। चलाते हुए बराबर हम इसे बार बार बीच में चेक करते रहेंगे कि हमारा पेठा गला या नहीं। पेठा बहुत जल्दी गल जाता है, बहुत जल्दी बनता है ये, इसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता है, इसलिए इसे बीच बीच में जल्दी जल्दी चेक करना पड़ता है। ये देखिए, अभी हमारा पेठा तैयार नहीं हुआ है तो हम इसे दोबारा से ढककर कुछ टाइम के लिए रेस्ट करने के लिए रख दिया। तो देखिए, अब हमने देखा है, चेक किया तो हमारा पेठा ये अब अच्छे से मिक्स हो चुका है। तो हम इसमें सौंफ और धनिया का पाउडर डाल देंगे। सौंफ, धनिया और अमचूर ये हमने तैयार सब्जी तैयार होने के बाद डालने हैं, क्योंकि अमचूर अगर हम पहले ही डाल देंगे तो हमारा पेठा गलेगा नहीं, क्योंकि वो खट्टाई होती है। खट्टाई से सब्जी हमारी गलती नहीं, इसलिए उसे लास्ट में डालते हैं। और सौंफ और धनिए को अगर आप लास्ट में डालेंगे तो उसका फ्लेवर सब्जी में बहुत ही अच्छा आएगा। इसलिए सौंफ और धनिया भी जब आपकी सब्ज़ी तैयार होने वाली हो तब लास्ट में डालिएगा। अब हम इसमें थोड़ी सी शक्कर या फिर आपको चीनी का फ्लेवर पसंद है तो चीनी या फिर गुड़ हो तो गुड़ ऐड कर दीजिए। अमचूर की जगह आप इमली का पानी भी ऐड कर सकते हैं, लेकिन इसमें खट्टाई का अपना एक अलग रोल होता है, क्योंकि ये pethe ki sabzi खट्टी मीठी ही होती है। अभी हमारी सब्ज़ी तैयार है। ये देखिए, इसका कलर भी बहुत अच्छा है, बिल्कुल भंडारे जैसी।